पंचांग के अनुसा जीवित पूत्री का या जीते अवरत अश्वनी मास की क्रश्न पक्रियास्ट में तीथी को रखा जाता है और इस वरत का पारणम में तीथी को किया जाता है छट प्रत की तरह ये वरत भी तीन निन तक चलता है जीते अवरत विशेश का संतान प्राप् कब रखा गया है तो यह व्रत खास ओर पे जो तीति है वह खास मानी गई है इसके अंदर और जिवीत पुत्री का व्रत वह तीन दिन तर चलने वाला परू है जो कि 28 सितंबर से 30 सितंबर तक हनाय जाएगा और साथी साथ यह व्रत बुद्वार के दिन रखा जाएगा अब हम जानेंगे कि जीति हवरत का शुब मूरत क्या है तो साल 2021 में जीति हवरत का पारंUNT 13 सितंबर को किया जाएगा Bay जीतिय वरत का अंतिम दिन होगा, इस वरत में कुछ खास खाया पीया नहीं जाता है, इसलिए यह निजला वरत होता है, वरत का पारण अगले दिन नम्मी की सुबह किया जाता है, जिसके बाद पारण के लिए चावल, मर्वा की रोटी, नोनी का सागी, का विदान है, जीतिय वरत के दिन नित्य कर्म इस्नानादी के बाद साफ वस्रधारं का पूजाई सलपा सूर्य नारें जी मुत वाहन रहतिमा को इस्नान कराकर इस्तापित करना होता है और अब रहतिमा के समक्स धूब दीप आर्थी करें और इसके बाद मिठाए का भोग करा है इस वुरेत में माताई सब्तमी तीथी को यानि नहाइक हाई को सूरिया से पहले खाना और जल गरहन कर वरत की शुरुआत करती हो अश्तमी तीथी को पूरे दिन निजला वरत रखती हूँ उसके बाद अगले दिन्यानी नौमी को वरत का पारंग के साथ जीवित पुत्रिका व्रत का समापन करती हैं तो धार्मिक मान लेता कि अनुसरा जूइत पुत्रिका व्रत संतान से जूड़ावा हो रहता है तो ये तिखाज जानकरी तो जानकरी अगर आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए बेल लाइक कमें बादीजे तो मिलती हूं नेक्स्ट वीडियो में अरे किश्मा